दोस्तों, आजकल देश के अधिकतर राज्यों में मौसम का हाल बहुत ज़्यादा खराब चल रहा है। और देखिए, कुछ मौसम की बड़ी headlines news आप। कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। Gujarat में समुद्र में डूबी चौदह पंद्रह बोट और उसके बाद कई मछुआरे लापता हैं। खबर है दोस्तों की दस मछुआरे लापता हो गए भारी बारिश के बीच समुद्र में बोटें डूबने के चलते। अरब सागर में उठे तूफ़ान की आपदा के चलते ये जानमाल का नुकसान हो रहा है। वही देखिए, राजधानी दिल्ली, उत्तर प्रदेश और पंजाब सहित अभी भी कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना है। हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी भी शुरू हो चुकी है। उत्तराखंड में पहाड़ से मैदान तक छाए रहे बादल, बड़ी ठंड, अगले चार दिन यहाँ पर भी बारिश और बर्फबारी के आसार नज़र आ रहे हैं। मौसम पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर देखा जा रहा है। आर्थिक राजधानी मुंबई में भी भारी बारिश आई तो उड़ीसा में तूफ़ान का अलर्ट अभी भी जारी है। वहीं चक्रवाती तूफ़ान की वजह से छत्तीसगढ़ में भी अगले तीन से पाँच दिसंबर तक मौसम के खराब रहने की चेतावनी है। और अब जो हाल ही में आपको पता होगा, मौसम विभाग ने चक्रवाती तूफ़ान की चेतावनी जारी की थी, उसके कारण भी देश के कई राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट है। और अगले तीन, चार, पांच दिसंबर तक मौसम का हाल आपके शहर में, आपके इलाके में कैसा रहेगा, पूरी बड़ी खबर आज के मौसम समाचार में जानेंगे विस्तार से। जानकारी के लिए बता दूँ, मौसम विभाग ने चेतावनी दी हुई है, मुंबई में अभी भी भारी बारिश चल रही है और वहीं चक्रवाती तूफ़ान Jawad से निपटने की तैयारियों का देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने जायजा भी लिया और खतरे वाले सेंसिटिव इलाकों में एनडीआरएफ की टीमों को भी भेजा गया ताकि लोगों को मुश्किल हालातों से बचाया जा सके। चक्रवाती तूफ़ान Jawad को लेकर अभी भी अलर्ट जारी किया गया। मौसम विभाग का कहना है कि मछुआरों को समुद्र से दूर रहने के निर्देश और चेतावनी जारी की गई है। वहीं एक आंकड़ा देखिए आप, पिछले दस सालों में दूसरी बार नवंबर में इतना पानी गिरा। मुंबई में तो आज भी भारी बारिश की आशंका है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया हुआ है। राजधानी दिल्ली के हालातों की बात करें तो दिसंबर में बारिश के साथ ही ठंड बढ़ेगी। दिल्ली की हवा में सुधार के संकेत हैं, लेकिन अभी हालात बहुत ज़्यादा खराब चल रहे हैं। वहीं इससे पहले आपको पता होगा, हाल ही में दोस्तों आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु वगैरह में बहुत भारी बारिश और बाढ़ जैसे हालात देखे गए। उसके कारण कई लोगों के जान जाने की खबर है और मौसम विभाग का कहना है कि अभी भी ये खतरा टला नहीं है। इसी बीच स्काईमेट वेदर की रिपोर्ट के मुताबिक संपूर्ण भारत का तीन, चार, पांच दिसंबर का मौसम पूर्वानुमान आखिर क्या कहता है अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान। तो एक तो ये अरब सागर में बनने वाला निम्न दबाव का क्षेत्र महाराष्ट्र सहित मध्य प्रदेश को भी प्रभावित कर सकता है। अगले चौबीस घंटों के दौरान दक्षिण पूर्वी अरब सागर में एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बनेगा और यह निम्न दबाव का क्षेत्र उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ेगा और मध्य पूर्व अरब सागर तक पहुंचेगा और इसके कारण Gujarat, मध्य प्रदेश सहित दक्षिण पश्चिमी कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना बनी रहेगी। स्काईमेट weather report की बात करें तो उत्तर आंध्र प्रदेश और उड़ीसा तट के आसपास के इलाकों में अगले चौबीस घंटों में भारी बारिश हो सकती है। वहीं Gujarat के साथ साथ पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में भी अगले चौबीस घंटे बादल छाए रहने की उम्मीद है। पूर्वी राजस्थान और पूर्वी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में तापमान सामान्य से नीचे रहने की उम्मीद है। वहीं केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा के कुछ हिस्सों में भी हल्की मध्यम बारिश की संभावना है। महाराष्ट्र, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में हवाओं की रफ्तार चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है और इन इलाकों में हल्की फुल्की बारिश की भी संभावना है और उसके चलते ठंड भी बढ़ेगी, यानी कि तापमान में गिरावट भी देखी जाएगी। वैसे दोस्तों, आप कौन से राज्य में रहते हैं मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, ताकि मैं आपके राज्य के समाचार और सरकार की योजनाओं के बारे में भी आपके मोबाइल तक जानकारी पहुंचा पाऊँगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना और आप हमारे चैनल DLS न्यूज को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम की खबरें तुरंत आपके मोबाइल पर मिलती रहेगी। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।